नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar Box. क्या सच में जनता के दिल में बीजेपी पूरी तरह से उतर चुकी है? क्या चुनाव खत्म होने से पहले ही अमित शाह को जनता ने ठुकरा दिया है? आखिर क्यों नहीं जा रही मोदी शाह की रैलियों में पब्लिक? क्या दिल्ली की जनता केजरीवाल की गिरफ्तारी का बदला बीजेपी से चुनाव में ही ले लेगी? आखिर क्यों केंद्रीय गृह मंत्री को विरोध का सामना करना पड़ रहा है? अब आप भी हमारा एपिसोड दिन भर की आवाज रोजाना देख सकते हैं Khabar Box के यूट्यूब और फेसबुक चैनल पर, जिसमें आपको मिलेगा सरकार की पोल पट्टी खोल देने वाली खबरों का विश्लेषण और राजधानी में मोदी शाह को एक भी सीट मिलेगी ये चश्मा तो हम आपका उतार ही देंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, पांचवें चरण की वोटिंग के बाद और छठे चरण के मतदान से पहले भारतीय जनता पार्टी की हालत बहुत खस्ता हो चुकी है। खस्ता ही नहीं दोस्तों, अब तो बीजेपी की ये हालत है कि लोग उनकी जनसभाओं में भी नहीं जा रहे हैं। मोदी शाह की रैलियां देखकर तो ये लगता है कि अब देश की जनता ये समझ चुकी है कि बीजेपी गुंडागर्दी और तानाशाही है। जनता को पांचवें चरण की वोटिंग के बाद ये समझ आ गया है कि अब बीजेपी तड़ीपार होने वाली है और इंडिया गठबंधन की लहर आने वाली है। दरअसल दोस्तों, हुआ यूं कि गृह मंत्री अमित शाह ने दक्षिण दिल्ली लोकसभा सीट पर एक जनसभा की। इस दौरान वो दावा कर रहे थे कि NDA ने अब तक लगभग 270 सीटें जीत ली है और चुनाव के अगले चरण में 400 का आंकड़ा भी पार हो जाएगा। दावा तो 400 सीटें जीतने का हो रहा था, लेकिन अमित शाह के सामने उन्हीं की रैली में खाली सीटें उनका भाषण सुन रही थी। एक बार वीडियो आप खुद ही देख लीजिए।
भाइयों बहनों, मोदी जी ने ट्रिपल तलाक समाप्त कर दिया। ये राहुल बाबा कहते हैं हम आएंगे तो ट्रिपल तलाक वापिस लाएंगे। मोदी जी हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन शरणार्थियों को नागरिकता देने के लिए सीएए लेकर आए। ये राहुल बाबा कहते हैं हम सीएए को निरस्त कर। भाइयों बहनों, ये अरविंद केजरीवाल और राहुल बाबा दो लोग ऐसे हैं जिनको भारत में कोई समर्थन नहीं करता, उनके समर्थक पाकिस्तान में ज्यादा है, पाकिस्तान में ज्यादा है। भाइयों बहनों, आप मुझे एक बात बताओ, यहाँ के गांवों को मोदी जी की सरकार आने के पहले सम्मान मिलता था क्या? जरा जोर से बोलो, गांवों में सम्मान मिलता था क्या? गांवों की सुविधा को हमारे रमेश बिधूड़ी ने झगड़ा कर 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 कर।
तो देखा आपने कैसे अमित शाह खाली कुर्सियों को अपना भाषण सुना रहे हैं। दोस्तों, कहा तो ये भी जा रहा है कि अमित शाह की इस रैली में मुश्किल से 500 लोग भी दिखाई नहीं दे रहे थे। वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। आपने देखा कि वीडियो में वो पोडियम पर खड़े होकर भाषण दे रहे हैं, उनके साथ मंच पर भाजपा कार्यकर्ता हैं। अमित शाह पोडियम पर खड़े होकर बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन पंडाल में लगभग सारी कुर्सियां खाली दिखाई दे पड़ रही हैं और कुछ लोग हैं तो वो भी पीछे खड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी वो बात नहीं जो एक गृह मंत्री की रैली में होनी चाहिए। इससे ज्यादा भीड़ तो एक MLA की रैली में पहुंच जाती है। कुछ लोग तो यह दावा कर रहे हैं कि अपनी रैली में ये हालत देखकर अमित शाह एकदम तिलमिला गए थे और वो बौखला गए थे और इसीलिए आम आदमी पार्टी और Rahul gandhi के समर्थकों को पाकिस्तानी बताने लगे थे। दोस्तों, अमित शाह की रैली में लोग नहीं जा रहे, खूब मजाक बना रहे हैं। खैर, अब जब वीडियो वायरल हुआ है तो लोग भी मजे लेंगे ही। दिल्ली में अमित शाह की इस रैली के बाद साफ हो गया है और स्पष्ट शब्दों में लोग कह रहे हैं कि बीजेपी दिल्ली में सातों सीट हार रही है। 2024 में बीजेपी 400 पार नहीं बल्कि अब की बार भाजपा तड़ी पार होने वाली है। हालांकि ये तो आने वाली 4 जून की तारीख को ही पता चलेगा कि दिल्ली की सियासत क्या नए रंग दिखाती। आपको बता दें कि दिल्ली की 7 लोकसभा सीटों पर छठे चरण में 25 मई को वोट डाले जाएंगे। दिल्ली में मुकाबला भारतीय जनता पार्टी और इंडिया गठबंधन के साथ में है। इंडिया गठबंधन में शामिल कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दिल्ली में एक साथ चुनाव लड़ रही है और आम आदमी पार्टी दिल्ली की 4 सीटों पर चुनाव लड़ रही है, जबकि कांग्रेस 3 सीटों पर मैदान में है। दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी सातों की सातों सीटों पर अकेले चुनाव लड़ रही है। लेकिन इससे पहले भारतीय जनता पार्टी की रैली में खाली कुर्सियां काफी कुछ बयां कर रही हैं। लोग कह रहे हैं कि सातों की सातों सीटें भारतीय जनता पार्टी इस बार बुरी तरीके से हारने वाली है। दिल्ली में बीजेपी की इस हालत पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और आज की सबसे बड़ी खबर देखने के लिए इस वीडियो पर क्लिक करें। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।